हेलो फ्रेंड्स, तो आज इस वीडियो में हिस्ट्री ईयर भारत फर्स्ट का चैप्टर 8, जिसका नाम है the Gupta era conquest and expansion of the kingdom, class 6 के क्वेश्चन आंसर्स एंड एक्सरसाइज को इस वीडियो में कवर करेंगे। सबसे पहले हम करेंगे choose the right answer. First question है शाकास वर रेजिडेंस ऑफ, ये कहाँ के रहने वाले थे शाकास? तो ये सेंट्रल एशिया के रहने वाले थे। सेकेंड है Chandragupta first strengthened his political position by marrying. So Chandragupta first ने किसके साथ शादी की ताकि इनकी पॉलिटिकल पोजीशन जो है वो स्ट्रांग हो जाए? तो कुमार देवी के साथ। थर्ड है स्कंदगुप्त ने एक टेम्पल बनवाया था, कि कौन से भगवान का इन्होंने टेम्पल बनवाया था? सुदर्शन लेक के बैंक्स पर, तो लॉर्ड विष्णु का। फोर्थ है famous poet of Chandragupta Vikramaditya court was, तो विक्रमादित्य, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के कोर्ट का फेमस पोइट का नाम है कालिदास। फिफ्थ है Chinese traveller Fahien stayed in India, India में रहते हैं वो कब तक? 399 से लेकर 414 एडी तक वो इंडिया में ही रहते हैं। सेकंड पार्ट है fill in the blanks. First है जो फाउंडर है गुप्त डायनेस्टी का वो कौन है? चंद्रगुप्त फर्स्ट है। सेकंड क्वेश्चन है कि dash started the Gupta Samvat, Gupta Samvat को किसने स्टार्ट किया? तो चंद्रगुप्त फर्स्ट ने ही शुरू किया। थर्ड है the ruler of the Gupta dynasty dash defeated the Hunas badly. Hunas को बहुत ही गंदी तरीके से कौन से गु-, अ, रूलर ने हराया था? गुप्त डायनेस्टी के कौन से रूलर ने? तो स्कंदगुप्त ने हुनास को बैडली तरीके से हराया था। फोर्थ है स्कंदगुप्त ने कौन सी लेक को रिपेयर करवाया? तो सुदर्शन लेक को इन्होंने रिपेयर करवाया। नेक्स्ट है match correctly. Hunas Central Asia, Kalidas great Sanskrit playwright, Aryabhata great scientist, Fahien Chinese traveller, Chandragupta second Shakari. Next part है true and false. So first है Samudragupta defeated 7 kings in the conquest of South India, तो ये फॉल्स है। Chandragupta first made Kumaragupta his successor, तो ये भी फॉल्स है। Skandagupta after defeating the Hunas को हराने के बाद उन्होंने विष्णु पिलर को बनवाया था विलेज में, तो ये ट्रू है। फोर्थ है हुना जो पावर थी, हुनास की पावर वो पीक पर थी under the leadership of Toraman and Mihirakula, तो ये भी ट्रू है। फिफ्थ है समुद्रगुप्त ने परफॉर्म किया था अश्वमेध यज्ञ को ताकि क्या कर सके, to become the Chakravarti emperor, invincible emperor बनने के लिए उन्होंने अश्वमेध यज्ञ किया था, तो ये ट्रू है। नेक्स्ट है answer in brief. First question है write the names of any two rulers of Gupta empire. Gupta empire के कोई भी दो रूलर्स के नाम लिखने हैं, कोई भी लिख सकते हो आप। समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त। यहाँ पर जो ये ए है ना, ये ए को काट लेना, चंद्रगुप्त एंड समुद्रगुप्त आएगा। क्वेश्चन सेकंड है how many times did Samudragupta invade northern India को उन्होंने कितनी बार आक्रमण किया? तो ट्वाइस, दो बार इन्होंने किया, टू टाइम्स। थर्ड क्वेश्चन है name the Gupta era Gupta ruler who assume the title of Maharaja, Gupta ruler जिन्होंने महाराजा का टाइटल क्या किया था, एज्यूम किया था, उनका नाम है श्री गुप्त। फोर्थ क्वेश्चन है, name any four scientist of Gupta period के चार साइंटिस्ट के नाम बताने, तो आर्यभट्ट, वराहमिहिर, ब्रह्मगुप्त, वाग्भट। क्वेश्चन फिफ्थ है, जो चाइनीज ट्रेवलर है फाहिन इंडिया में आए थे ड्यूरिंग द टाइम ऑफ कौन से रूलर, कौन से गुप्त रूलर के टाइम पर ये आए थे और कौन सी बुक इन्होंने लिखी थी। तो चंद्रगुप्त सेकंड के टाइम पर ये इंडिया में आए थे और इंडिया में रहते हैं ये। फिर इन्होंने एक बुक लिखी फो को की अबाउट इंडिया के बारे में। नेक्स्ट पार्ट है answer in brief. Question number first है, गुप्त पीरियड को गोल्डन एज बोला जाता है एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री का। इस क्वेश्चन को जस्टिफाई करो रीजन देकर। तो देखो गुप्त रूलर्स ने क्या किया था, जो इनका साम्राज्य है इनको इन्होंने हाइट तक ले गए थे। इसके अंदर डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा इन्होंने की थी, डेवलपमेंट को ये हाइट तक ले गए थे। पूरी की पूरी जो इंडिया थी उनको इन्होंने एक ही धागे में, एक एकता के धागे में इन्होंने बांट दिया था, बांध दिया था। सेकंड है, there was a peace and prosperity all over India में बहुत शांति थी, प्रोस्पेरिटी थी, इंडिया के अच्छे रिलेशंस थे फॉरेन कंट्रीज के साथ। ड्यूरिंग दिस पीरियड, इस पीरियड के टाइम पर इंडिया का जो कल्चर है वो क्या हो रहा था, वो दूसरी कंट्री में भी स्प्रेड हो रहा था। नेक्स्ट है, फार्मर और जो कॉमन पीपल है वो बहुत खुश थे और क्राइम्स जो थे वो लेस थे उस टाइम पर। उस टाइम पर प्रोग्रेस हुई थी, unprecedented progress in the field of art and culture में बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस हुई थी आर्ट और कल्चर में। नेक्स्ट है, there was peace and prosperity in the whole of the country. अभी ये हो गया कि पूरी कंट्री में क्या था, प्रोस्पेरिटी थी, पीस थी। अभी ऊपर किया है, बेशक इस पॉइंट को मत लिखना क्योंकि ऊपर ये बात आ चुकी है कि there was peace and prosperity all over India. और ये वाला भी नेक्स्ट पॉइंट भी मत लिखना है, ट्रेड रिलेशंस अच्छे थे इनके साथ कंट्री के साथ, क्योंकि ये ऊपर लिखा हुआ है, एक ही पॉइंट में दो लिखे गए हैं, आप इनको अलग-अलग भी लिख सकते हो और एक लाइन में लिखना है, एक में भी लिख सकते हो। तो ये नीचे वाले कट कर लेना, ये डबल हो चुका है, दो बार लिखे गए हैं। क्वेश्चन सेकंड है, evaluate the achievements of Chandragupta second की अचीवमेंट्स को इवेल्युएट करना है। देखो चंद्रगुप्त सेकंड ने Shakas, Kushanas in the Malwa, Gujarat, Kathiawar regions में इन्होंने जो रिवोल्ट किया था उस रिवोल्ट को उन्होंने सप्रेस किया था, ख़त्म किया था, स्टॉप किया था, दबा दिया था उन्होंने इस रिवोल्ट को। बंगाल के अंदर कुछ फिडेटरीज और जो सरदार हैं वो रिवोल्ट कर रहे थे, ये इनटॉलरेबल था चंद्रगुप्त सेकंड के लिए। इसी वजह से वहाँ उन्होंने बंगाल के ऊपर आक्रमण किया और वहाँ पर जो सरदार थे विद्रोह कर रहे थे उनको भी इन्होंने स्टॉप कर दिया, सप्रेस कर दिया उनकी मूवमेंट को भी। चंद्रगुप्त सेकंड ने defeat the Vahlikas caste spread in the area around the Sindhu river. Sindhu river के आसपास जो कास्ट थी वाहलिक्स कास्ट, उनको भी इन्होंने हराया था चंद्रगुप्त सेकंड ने।
It was a foreign caste, ये एक फॉरेन मतलब विदेशी कास्ट थी जो कि सात ब्रांचेस में क्या हो गई थी, फैल चुकी थी इंडिया के अंदर, और उनको भी इन्होंने उनकी उनकी भी जो रिवोल्ट उन्होंने किया था उनको भी इन्होंने ख़त्म किया। And he took over the territory of region of Punjab as well, और इन्होंने जो पंजाब है उसके रीजन को भी अपने एम्पायर में इन्होंने जोड़ लिया था, अपना साम्राज्य को उन्होंने एक्सपेंड कर लिया था। इनके टाइम पर जो बाउंड्रीज थी गुप्त एम्पायर की, वो नॉर्थ में हिमालय, साउथ में नर्मदा रिवर, ईस्ट में ब्रह्मपुत्र रिवर और वेस्ट में अरेबियन सी तक फैली हुई थी। इन्होंने मैट्रिमोनियल रिलेशंस मतलब कि जैसे शादी करते हैं ना, तो ये जो मैट्रिमोनियल रिलेशंस है इन्होंने इस्टेब्लिश किए थे, ताकि ये क्यों करते थे मैट्रिमोनियल रिलेशंस आपस में दूसरे दूसरे राजाओं के साथ, ताकि इनका जो स्ट्रेंथ है, इनकी जो पावर है वो और भी ज़्यादा इंक्रीज हो जाए, जितनी है अब इससे भी डबल हो जाए। सो, इन्होंने इस्टेब्लिश किए matrimonial relations with powerful states ताकि वो अपने साम्राज्य को स्ट्रांग बना सके, पावरफुल बना सके। इन्होंने कुबेर नाग के साथ शादी की थी जो कि नाग डायनेस्टी की क्या थी, प्रिंसेस थी। क्वेश्चन थ्री है, हुनास कौन थे, डिस्क्राइब करनी है इन्वेजन ऑफ हुनास ने जो आक्रमण किया था गुप्त पीरियड के टाइम पर। हुनास जो थे, यहाँ हुन्स लिखा हुआ है, हुनास लिख लेना यहाँ। हुनास जो थे वो बारबेरियंस थे सेंट्रल एशिया की, ये एक ट्राइब थी आदिवासी, जैसे ट्राइब नहीं होती है, आदिवासी होती है, जो एक ये एक टाइप की ट्राइब थी सेंट्रल एशिया से। इन्होंने गुप्त एम्पायर पर अटैक किया था स्कंद गुप्त के टाइम पर। स्कंद गुप्त ने इनको बहुत ही बैडली तरीके से हराया और इनको यहाँ से भगा दिया। फोर्थ क्वेश्चन है, give any four reason of the decline of Gupta empire. जो गुप्त एम्पायर है वो डाउनफॉल हो जाता है, उनका डिक्लाइन हो जाता है, वो धीरे धीरे खत्म होना शुरू हो जाता है, तो रीजन क्या है इसके? फर्स्ट है वीक सक्सेसर, मतलब कि जो आने वाले उत्तराधिकारी थे वो वीक थे। तो आफ्टर स्कंदगुप्त की डेथ के बाद जितने भी गुप्त सक्सेसर्स थे वो बहुत ही वीक ही प्रूव हुए हैं, वीक ही आए हैं, और जो कि इस इतनी बड़ी वास्ट एम्पायर को प्रॉपर तरीके से संभाल नहीं पाए, मैनेज नहीं कर पाए, इस वजह से एक रीज़न डिक्लाइन का ये है। सेकेंड है इंटरनल स्ट्राइफ। इंटरनल स्ट्राइफ मतलब जो अंदर ही कॉन्फ्लिक्ट हुई है, झड़ाई लड़ाई झगड़े हुए हैं। स्कंदगुप्त के बाद जो डिस्प्यूट होती है successor of the Gupta dynasty started for the throne, गद्दी पर या फिर उत्तराधिकारी कौन बनेगा स्कंदगुप्त के बाद, उसके लिए अंदर ही आपस में ही लड़ाई झगड़े होने शुरू हो गए थे। थर्ड है इन्वेजन्स ऑफ हुनास। हुनास ने जो आक्रमण किया था वो after the death of Skandagupta, Skandagupta की डेथ के बाद जो इन्वेजन है हुनास का वो इंक्रीज हो गया कंटिन्यूअसली, वो बार बार अटैक करे जा रहे थे, जिसकी वजह से इकोनॉमिक लॉस इंक्रीज हो गया।
इनको इकोनॉमिक लॉस होना शुरू हो गया और जो ये अटैक थे यही रीज़न बनते हैं इस एम्पायर का डाउनफॉल का। नेक्स्ट है एक्सपेंशन ऑफ एम्पायर। एम्पायर जो है वो क्या हो जाता है, एक्सपेंड हो जाता है। At that time there was a shortage of resources. उस टाइम पर रिसोर्सेज की शॉर्टेज थी और जो एरिया था एम्पायर का वो बहुत ज़्यादा बड़ा था, जिसकी वजह से सिक्योरिटी सिस्टम अवेलेबल नहीं था। हर प्रॉपर टाइम पर हर जगह पर और प्रॉपर टाइम जो है सिक्योरिटी सिस्टम अवेलेबल नहीं था। एक रीज़न ये है इनका इन्वेजन की डाउनफॉल होने का। चैप्टर 8 क्लास 6 जिसका नाम है the Gupta era conquest and expansion of the kingdom के question answers and exercise complete होती है। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। Thank you.